नमस्कार प्यारे बच्चों, आज दिनांक है 2 अगस्त वर्ष 2021। टेंथ एच टू में Maths-2 हम लोग कर रहे हैं, पहला चैप्टर समरूपता। इसके सभी प्रश्न संग्रह मैं आपको करा चुका हूँ और आज, आज मैं आपको इस चैप्टर के जो प्रमेय हैं वो कराने वाला हूँ। तो देखो, इसमें तो दो प्रमेय ही परीक्षा में पूछी जाएगी, बाकी जो सारी प्रमेय हैं वो रिड्यूस कर दी गई हैं इस बार, क्योंकि 25% पोर्शन कम हुआ है। तो सबसे पहला प्रमेय हम लोग करेंगे जिसका नाम है समानुपात का मूलभूत प्रमेय। ये फार्मूला मैं आपको पहले ही सिखा चुका हूँ, आपको याद होगा, फिर से याद दिला देता हूँ आपको। इसमें मैंने आपको बताया था कि त्रिभुज में यदि कोई रेखा किसी एक भुजा के समांतर हो और वह रेखा यदि त्रिभुज के अन्य दो भुजाओं को प्रतिच्छेदित करती हो तो ये जो अनुपात मिलता है दोनों भुजाओं का वो समान होता है। जैसे कि पी ए बटे पी बी बराबर क्यू ए बटे क्यू सी। याद है आपको ये फार्मूला? माइक ऑन करके जवाब दीजिए बेटा। अब ठीक है, देखो परीक्षा में प्रमेय कैसे पूछी जाएगी। सबसे पहले तो ऐसा देखो, दो तरीके से पूछा जा सकता है ये प्रमेय। ये, ये जो यहाँ पर जो कथन दिया है <coughs> या तो वो सीधा परीक्षा में पूछ देगा कि यदि किसी त्रिभुज की किसी एक भुजा के समांतर खींची गई रेखा उसकी अन्य दो भुजाओं को दो भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेदित करे तो वह रेखा अन्य दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है, सिद्ध करो। तो अगर आपको ऐसा पूछा गया है तो आपको ये डायग्राम बनाना पड़ेगा। डायग्राम में आप कोई भी नाम लिख सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं कि जो किताब में दिया है वही लिखना है। A B C P Q के जगह पे कोई भी नाम आप लिख सकते हो। फिर आपको दत्त लिखना है, साध्य लिखना है, ये रचना, और उसके बाद उपपत्ति। तो ये तो एक तरीका हुआ, अगर परीक्षा में ऐसे भी पूछ सकते हैं। कभी-कभी परीक्षा में ऐसे होता है कि, कि सिर्फ आकृति दे देंगे, ऐसे बहुत कम होता है, ज़्यादातर तो ये कथन ही दिया जाता है और हमें सिद्ध करना होता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आकृति दे देते हैं और उस आकृति के आधार पे कहते हैं कि दी गई आकृति के अनुसार ये सिद्ध करो कि ए पी बटे पी बी बराबर ए क्यू बटे क्यू सी, और उसमें जानकारी दे देंगे कि रेखा एल जो है भुजा बी सी के समांतर है। तो कैसे करना है, मैं यहाँ पर देखो किताब में समझाया गया है प्रमेय, मैं किताब से ही आपको सीधा समझा देता हूँ।
कथन यहाँ पर दिया गया है, आपको इस तरह से आकृति बनानी है, उसका नाम देना है, जैसे यहाँ पर ए बी सी नाम दिया है, आप कोई भी नाम दे सकते हो। फिर ये रेखा को यहाँ एल नाम दिया है, ऐसे ही आप भी कोई भी रेखा को कोई भी नाम दे सकते हैं। ये बिंदु पी क्यू यहाँ दिया है यहाँ पर, ऐसे ही आप भी कोई भी दो अक्षरों से नाम लिख सकते हैं। अब देखो कथन में दत्त, दत्त मतलब क्या जानकारी दी है, तो कैसे पता चलेगा? देखो कथन में यदि और ये तो, यदि और तो के बीच में जो जानकारी है, बेटा आप लोग समय पे आया करिए, लेट आते हो तो डिस्टर्ब होता है। यदि, यदि और तो के बीच में जो यहाँ दिया गया है वो सब दत्त में लिखा जाता है, और तो के बाद, तो के बाद जो लिखा जाता है वह साध्य में लिखा जाता है। तो यदि और तो के बीच में क्या दिया है कि किसी त्रिभुज की किसी एक भुजा के समांतर खींची गई रेखा अन्य दो भुजाओं को दो भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेदित करे। मतलब यहाँ दो चीज दिया गया है कि त्रिभुज की किसी एक भुजा के समांतर खींची गई रेखा है और वो रेखा त्रिभुज के दो भुजाओं को भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेदित करती है। तो ये हम यहाँ पर वही जानकारी लिखेंगे। यहाँ पर वो रेखा कौन सी है? एल है। तो त्रिभुज ए बी सी में रेखा एल, ये भुजा बी सी, ये समांतर है भुजा बी सी के, और ये भुजा ए सी और ए बी को बिंदु क्यू और बिंदु पी पर प्रतिच्छेदित करती है, बिंदु पी और क्यू पर प्रतिच्छेदित करती है। तो ये जानकारी जो कि यहाँ तो के पहले लिखी गई थी वो सब दत्त में लिख दिया। सा-, साध्य क्या करना है? ये तो के बाद जो लिखा जाता है वो साध्य होता है। क्या लिखा है तो के बाद? वह रेखा अन्य दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है। तो ये रेखा अन्य भुजाओं को कौन से अनुपात में विभाजित कर रही है? देखो भुजा ए बी को, हाँ समान तो है लेकिन वो अनुपात कौन से हैं? ये जो रेखा एल है ये भुजा ए बी को पी ए और पी बी के अनुपात में, हाँ भुजा ए बी को कौन से अनुपात में विभाजित कर रही है वो पूछ रहा हूं मैं। ए बी को कौन से अनुपात में विभाजित कर रही है? Yes, A P upon P B. तो ये पहला अनुपात हो गया, ए बी भुजा ए बी को रेखा एल ए पी बटे पी बी के अनुपात में विभाजित करती है। अच्छा यही रेखा एल भुजा ए सी को कौन से अनुपात में विभाजित करती है? A Q upon Q C इस अनुपात में विभाजित करती है। तो हमें सिद्ध क्या करना है कि ये जो अनुपात है ये समान होते हैं, यानी ये बराबर होंगे, ये सिद्ध करना है, साध्य हो गया। तो इसको साध्य करने के लिए देखो कभी-कभी साध्य करने के लिए हमें रचना की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पर हमें रचना करनी पड़ेगी। रचना कैसे किया गया है देखो, ये जो डॉटेड लाइन जो देख रहे हो आप, डॉट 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 डॉट, ये रचना, रचना हमेशा डॉट लाइन से ही दिखाई जाती है। जैसे यहाँ बिंदु क्यू और बी को मिला दिया गया है, ऐसे ही बिंदु पी और सी को भी मिला दिया गया है।
तो ये आपको रचना में लिखना पड़ेगा कि रेख पीसी तथा रेख बी क्यू खींचिए। <coughs> रेख पीसी और रेख बी क्यू खींचिए, रचना हो गई। अब हम उपपत्ति शुरू करते हैं। उपपत्ति में देखो सबसे पहले आपको दो ट्रायंगल लेने हैं। दो ट्रायंगल कौन से लेने हैं मैं आपको बता देता हूँ, एकदम आसान तरीका। देखो पहला ट्रायंगल कैसे लेंगे, यहाँ पे पहला अनुपात देखो क्या है, ए पी है ना, ए पी है। और यहाँ, यहाँ पर कौन सा बिंदु है जो दोनों में है, ऊपर भी है नीचे भी है, क्यू। तो कैसे लेना, ए पी क्यू। पहला ट्रायंगल क्या हो गया, ए पी क्यू। अच्छा दूसरा ट्रायंगल बताओ कैसे लेंगे, पी बी, सेम वही तरीका, कौन सा पॉइंट दोनों में है, यस पी, पी बी लेना है और ये जो दो पॉइंट ऊपर नीचे है वो ले लेना है, तो पी बी क्यू। कुछ समझ में आया बात मैं क्या कह रहा हूँ? दो त्रिभुज कैसे लेने हैं समझ गए? अब ये, ये दो त्रिभुज में ध्यान से देखो, ये समान ऊंचाई वाले त्रिभुज हैं। क्यों समान ऊंचाई वाले त्रिभुज हैं? इन दोनों में देखो कौन सा पॉइंट दोनों में है, क्यू दोनों में है। अगर क्यू में बिंदु ले रहा हूँ तो आधार क्या हो गया, क्यू को छुपा दो तो क्या बचा, एपी, यानी इसका आधार हो गया एपी। ऐसे इसका आधार क्या हो गया, पीबी। तो देखो ये आधार एपी और पीबी, आधार एपी और पीबी ये एक रेखा में है ना। तो मैंने आपको सिखाया था कि अगर दो त्रिभुज में कोई एक बिंदु कॉमन है तो और आधार एक रेखा में है तो ऐसे त्रिभुज समान ऊंचाई वाले होते हैं। तो इसलिए यहाँ लिखा है कि ये दोनों त्रिभुज समान ऊंचाई वाले त्रिभुज हैं, क्योंकि क्यू दोनों में है और आधार ए क्यू और पी बी एक रेखा में है। समझ में आया? अब आगे क्या करना है, यही त्रिभुज को अनुपात में लिख देना है। एरिया, ये ट्रायंगल ए पी क्यू है तो area of triangle A P Q बटे ये ट्रायंगल पी क्यू बी है तो area of triangle P Q B बराबर इसका आधार और इसका आधार लिखना है। अभी आधार कैसे, यस अभी हमने देखा कि क्यू कॉमन है तो आधार ए पी होगा और इसका आधार पी बी होगा। ठीक है, कारण क्या आएगा, जब कारण क्या होता है कि जब ऊंचाई समान होती है त्रिभुज की तो उनके क्षेत्रफल का जो अनुपात है वो आधार के अनुपात में होता है। यही कारण यहाँ पर दर्शाया गया है कि आधार के अनुपात में क्षेत्रफल, क्षेत्रफल जो है वो आधार के अनुपात में है। ठीक है, अब हम ऐसे ही देखो जैसे हमने यहाँ पर ए पी क्यू और पी बी क्यू लिया, वैसे अगर ये साइड से हम देखें, ये साइड से देखें तो कौन सा ट्रायंगल आएगा, ए क्यू और पी देखो हाँ यस दो पी देखो दोनों में है तो triangle A Q P A Q P और यहाँ नीचे से क्या, कौन सा ट्रायंगल मिलेगा? क्यू सी पी पी दोनों में है तो ट्रायंगल क्यू सी पी ठीक है? तो डायरेक्ट ये वाला, यही वाला स्टेप लिख रहे हैं area of triangle A P Q बटे area of triangle P Q C बराबर। अब इसका आधार हाँ ये कैसे पता चला? क्योंकि देखो पी दोनों में है पी दोनों में है और पी दोनों में है और ए क्यू और क्यू सी एक रेखा में है। ये ए क्यू और क्यू सी एक रेखा में है। तो इसलिए एक, इसका ए क्यू और क्यू सी ही आधार हो जाएगा। तो इसलिए ये आधार ए क्यू और क्यू सी के बराबर हो गया। कारण वही आएगा जो हमने ऊपर लिखा था। ये पहला स्टेटमेंट, ये दूसरा स्टेटमेंट। यहाँ तक बात समझ में आ गया? इस स्टेटमेंट को नंबर वन दे दिया गया है, इस स्टेटमेंट को नंबर टू लिख दिया गया है। हाँ, अब आगे देखो, अब आगे अगला स्टेप, इधर नीचे जो ट्रायंगल है और इसका जो नीचे वाला ट्रायंगल है वो ट्रायंगल लेना है। नीचे कौन सा ट्रायंगल है? Area of triangle P Q B, तो ट्रायंगल पी क्यू बी ले लिया और ट्रायंगल पी क्यू सी ले लिया। अब इसमें देखो दोनों ट्रायंगल में पी क्यू आ रहा है ना, पी क्यू दोनों में आ रहा है, तो इसलिए पी क्यू पी क्यू सामान्य आधार हो गया। पी क्यू कॉमन आधार है, सामान्य यानी कॉमन, पी क्यू कॉमन आधार यानी दोनों त्रिभुज का आधार है, दोनों त्रिभुज का आधार है। फिर देखो ये जो दोनों यहाँ पर क्या दिया है, पी क्यू ट्रायंगल हमारे जो आकृति है उसमें रेखा पी क्यू और रेखा बी सी समांतर दिया गया है, रेखा पी क्यू और रेखा बी सी समांतर दिया गया है। और ये जो दोनों ये जो दोनों त्रिभुज हमने लिया था पी क्यू बी और पी क्यू सी, ये दोनों त्रिभुज देखो इसी सम, इस समांतर रेखा के मध्य स्थित हैं। तो जो त्रिभुज समांतर रेखा के मध्य होते हैं उनकी ऊंचाई समान होती है, तो इसलिए इनकी ऊंचाई भी समान हो गई। यहाँ आधार भी कॉमन है, यानी आधार भी समान हो गया और ऊंचाई ऊंचाई भी समान हो गई। तो इन दोनों तो ये दोनों त्रिभुज के आधार भी समान है, ऊंचाई भी समान है। और हम जानते हैं जिस त्रिभुज की आधार और ऊंचाई दोनों समान होते हैं वो त्रिभुज के क्षेत्रफल बराबर होते हैं। तो इसलिए area of triangle P Q B और area of triangle P Q C बराबर हो जाएँगे। नंबर तीन, यहाँ तक बात समझ में आई?
हाँ आप देखो, ध्यान से देखो, ये ये पहला स्टेटमेंट, ये दूसरा स्टेटमेंट और तीसरा स्टेटमेंट, आप लोग क्या अंदाजा लगा सकते हो? देखो मैं बता रहा हूँ, पहले और दूसरे में देखो ऊपर वाला जो अंश है सेम ही है, सेम है कि नहीं? फिर जो नीचे वाला जो ट्रायंगल है वो थर्ड में इक्वल हमने कर दिया है, इक्वल दिख रहा है थर्ड में। तो यहाँ ऊपर का भी ट्रायंगल का एरिया इक्वल हो गया, नीचे के भी ट्रायंगल का एरिया इक्वल हो गया, मतलब ये दोनों अनुपात बराबर हो गए कि नहीं? तो इसलिए अगला स्टेप, अगला स्टेप बेटा कुछ लोग लेट आ रहे हैं, बहुत डिस्टर्ब हो रहा है, ये आदत छोड़ दीजिए, मैंने पहले भी आपको सूचना दी है कि समय पर लेक्चर अटेंड किया करो। इस तरह से करोगे तो मैं बीच में फिर आपको एडमिट करना बंद कर दूँगा, फिर आपका नुकसान हो जाएगा। मैं नुकसान नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है मेरी कि टाइम पे आया करिए। पाँच दो तीन मिनट चलता है आगे, बट पंद्रह पंद्रह मिनट लेक्चर बीत जाए और उसके बाद आते हो तो ये बहुत गलत आदत है, ठीक नहीं है ये। देखो डिस्टर्ब हो गया ना, मैं क्या पढ़ा रहा था, क्या बीच में बोलना पड़ा। देखिए तो ये पहला और दूसरा अनुपात दोनों बराबर हो गया। कैसे पता चला? एक और दो से हमको पता चला था कि ऊपर वाला बराबर है, और तीन से हमको पता चला कि नीचे वाला भी बराबर है, तो इसलिए एक दो तीन ये तीनों से ही हमको ये मालूम पड़ा कि ये दोनों अनुपात बराबर है। बराबर? हाँ। तो अब देखो, अब ये जब ये दोनों अनुपात बराबर है तो ये अनुपात किसके बराबर था? ये वन में देखो ये अनुपात ए पी बटे पी बी के बराबर है, तो इस अनुपात के जगह पे ए पी बटे पी बी लिख दिया। फिर जो दूसरा अनुपात है वो किसके बराबर था? ए क्यू बटे क्यू सी के, तो इसके जगह पे ए क्यू बटे क्यू सी लिख दिया। तो ये हमने कहाँ से लिखा ये मान? हमने यहाँ ये एक और ये दो से ये मान लिखा है, इसलिए कारण क्या आ गया? एक और दो से। और यही चीज़ हमें सिद्ध करनी थी। देखो ए पी बटे पी पी बी बराबर ए क्यू बटे क्यू सी, और वही यहाँ पर आ गया ए पी बटे पी बी बराबर ए क्यू बटे क्यू सी। तो इस तरह से ये प्रमेय सिद्ध करनी है बेटा। तो ये मैं रिकॉर्डेड वीडियो आपको भेज दूँगा, आप इस वीडियो को बार बार सुनना और इसको अच्छी तरह से याद कर लो, समझ लो और याद कर लो। समझ में आ गया है या नहीं? हाँ, इसको तीन चार बार आप लोग लिखना बेटा, तब तक लिखना जब तक आपको एकदम स्पीड में लिखने करने ना आ जाए। यस, बिना देखे, सिर्फ ये स्टेटमेंट आपको दिया रहेगा परीक्षा में कि सिद्ध करो यदि किसी त्रिभुज की किसी एक भुज, यस एग्जाम में आता है ये। हम्म। इसके बाद में क्या है देखो, इसके बाद मैंने आपको अगला फार्मूला सिखाया था समानुपात का मूलभूत प्रमेय का विलोम। ये ठीक इसका उल्टा होता है। जैसे यहाँ क्या दिया था, रेखा समांतर थी तो अनुपात बराबर। उल्टा होता, उल्टा क्या होता है कि यदि अनुपात बराबर हो तो रेखा समांतर होती है। तो इसको सिद्ध करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये एग्जाम में नहीं पूछा जाता है। फिर उसके बाद, हाँ, उसके बाद में ये एक और प्रमेय था, त्रिभुज के कोण समद्विभाजक का प्रमेय। हाँ, ये भी रिड्यूस कर दिया गया है, इसलिए इसको भी मैंने कट किया है यहाँ पर। उसके बाद पेज नंबर नाइन पे भी ये सब चीज़ रिड्यूस कर दिया गया है, इसमें से भी कुछ नहीं है। ऐसे ही page number ten, page number, हाँ, इसमें भी कुछ भी, मतलब इसका फार्मूला रहेगा और नहीं, पूरा कट कर दिया है तो इस, हाँ, ये नहीं करना है, नहीं करना है, इस, इस पे आधारित सवाल भी नहीं करने हैं। हाँ देखो, तो यहाँ पर खाली क्या दिया है, ये समानुपात का मूलभूत प्रमेय जो अभी अभी मैंने आपको सिखाया, रेखा समांतर होगी, रेखा अगर समांतर है तो अनुपात बराबर। फिर उसका विलोम सिखाया था कि अगर अनुपात बराबर है तो रेखा समांतर होती है। फिर ये, ये सब कट है, कोण समद्विभाजक का प्रमेय नहीं है, समांतर रेखाओं का गुणधर्म ये भी नहीं है। फिर ये पेज नंबर बारह, पेज, पेज नंबर बारह पे, पेज नंबर बारह पे जो उदाहरण दिए गए हैं, हाँ वो भी नहीं है। यस, और एक्सरसाइज 1.2 के ऊपर का ये जो उदाहरण कृति दी है ये भी नहीं है। फिर ऐसे ही 1.2 का मैंने ये फर्स्ट सवाल आपको करा दिया था, लेकिन वो भी परीक्षा में नहीं है, कट किया गया है। हाँ, फिर भी आप प्रैक्टिस करना चाहें तो कर सकते हैं, मैंने करा दिया था आपको। सेकंड वाला, सेकंड है, सिर्फ जो कट किया है वो नहीं है। ऐसे देखो तीसरा सवाल नहीं है, ये पांचवा छठवां सातवां नहीं है, ठीक है। और ये, ये आठवां नौवां भी नहीं है, सीधा सीधा दसवां सवाल। ये तो मैंने आपको सब बताया था क्या क्या नहीं है। फिर ग्यारहवां सवाल भी नहीं है। इसके बाद मैंने आपको बता दिया था जो जो है वही मैंने कराया था आपको। मैं आपको एक वीडियो भी भेज दूँगा, उसमें आपको पता चल जाएगा क्या क्या नहीं है। भेजा था मैंने, ओके ओके, ठीक है ठीक है बेटा, ठीक है। इसमें उदाहरण चार और पाँच ये सब है। हाँ, ये पेज नंबर अट्ठारह पे से जो उदाहरण एक दिया है, पेज नंबर अट्ठारह पे उदाहरण एक, उदाहरण दो, उदाहरण तीन, ये सब उदाहरण है। और आप लोग इसको खुद से करिएगा क्योंकि मैंने जो प्रश्न संग्रह कराया है उसी के आधार पर है ये।
उदाहरण चार, ये ये उदाहरण पाँच मैंने अलग से कराया था आपको। 1.3 में भी सारे सवाल हैं। ये एक प्रमेय और रह गई है, वो भी बता देता हूँ मैं आपको। समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का प्रमेय। ये मैंने आपको बताया था कि जब त्रिभुज समरूप होते हैं तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात उनके संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। हम्म तो इसमें करना क्या है, दो त्रिभुज आपको बनाने हैं, त्रिभुज ए बी सी। सबसे पहले तो ये समझ लो परीक्षा में कैसे पूछा जाएगा। परीक्षा में ऐसा पूछा जाएगा, ये एक स्टेटमेंट दिया होगा कि सिद्ध करो दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात उनकी संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। हाँ तो यहाँ पर स्टार्टिंग में जो दिया गया है वो दत्त है, बाद में जो दिया है वो सिद्ध करना है। दो समरूप त्रिभुज ये दिया गया है, उसके बाद में क्या है, क्षेत्रफल का अनुपात संगत भुजाओं के अनुपात के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। ये जो बाद वाला पार्ट है ये सिद्ध करना है। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, दो समरूप त्रिभुज बना देंगे। तो एक त्रिभुज ए बी सी बना दिया, दूसरा त्रिभुज पी क्यू आर बना दिया। ठीक है, हम्म ये दोनों त्रिभुज समरूप हैं, हमने यहाँ दत्त में लिख दिया है। त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज पी क्यू आर दत्त में लिख दिया। फिर यहाँ पर हमने ये ए डी लंब बी सी पर खींच दिया है और पी एस लंब क्यू आर पर खींच दिया है। क्यों खींचा है? क्योंकि देखो हम यहाँ क्षेत्रफल की बात हो रही है तो क्षेत्रफल में आधार और ऊंचाई दोनों की जरूरत पड़ती है। तो अब देखो यहाँ पर क्या है, त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज पी क्यू आर दिया है, ए डी लंब बी सी पर है और ये पी एस लंब क्यू आर पर है, ये दत्त है। हमें सिद्ध क्या करना है कि जो समरूप त्रिभुज है इनके क्षेत्रफल का अनुपात इनकी संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। तो यहाँ पर तीनों संगत भुजा लिख दिए, A B, B C, A C, नीचे पी क्यू, क्यू आर और पी आर, और ये वर्ग कर दिया और ये अनुपात बटे में हो गया। तो उपपत्ति शुरू करते हैं। उपपत्ति में देखो हम लोग जानते हैं कि area of triangle A B C बटे area of triangle P Q R बराबर एक बटे दो, इसका आधार गुणे ऊंचाई और ये नीचे वाले ट्रायंगल का आधार एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई, बराबर। तो इसका आधार, इसका आधार क्या है बी सी और ऊंचाई क्या है ए डी, तो यहाँ B C into A D आ गया। ऐसी पी क्यू आर का आधार और ऊंचाई क्या है, त्रिभुज पी क्यू आर का आधार है क्यू आर और ऊंचाई है पी एस, तो आधार Q R into P S आ गया। हाँ, तो अब क्या किया, देखो इसको अलग अलग कर लिया, बी सी बटे क्यू आर को एक साथ लिख दिया है और यहाँ ए डी बटे पी एस को अलग अलग लिख दिया है, दोनों को अलग अलग लिख दिया। ठीक है, गुणा बीच में एक एक ही लिख दिया है। ठीक है, जो B C into A D था, बी सी वही सेम चीज़ है, खाली इसको दो अलग अलग भिन्न के रूप में लिख दिया। हाँ, अब देखो यहाँ पर त्रिभुज ए बी डी और त्रिभुज पी क्यू एस, ये छोटा ट्रायंगल ए बी डी और त्रिभुज पी क्यू एस, ये दो छोटा ट्रायंगल ले लिया है। अब इसमें देखो ये जो एंगल बी और ये जो एंगल क्यू है, ये देखो ये समरूप त्रिभुज के कोण है कि नहीं, बी और क्यू, तो इसलिए ये दोनों कोण बराबर होंगे कि नहीं, सर्वांगसम होंगे। तो छोटे ट्रायंगल में भी ये कोण आ रहा है, तो इसलिए छोटे छोटे त्रिभुज में भी एंगल बी और एंगल क्यू बराबर होगा। और उसके बाद उसके बाद देखो ये एंगल डी और ये एंगल एस, ये दोनों 90 डिग्री है, तो इसलिए एंगल डी तीनों अक्षर से नाम लिख दिया है, मैंने सिखाया था आपको, और ये एंगल एस इसका भी तीन अक्षर से नाम लिख दिया, ये दोनों 90 डिग्री होंगे। ये दोनों चीजें दी गई हैं, दत्त लिख दिया है। तो आप देखो ये दो, ये पहले त्रिभुज का दोनों कोण दूसरे त्रिभुज के दोनों कोण के बराबर है, इसलिए कोको कसौटी से ये दोनों छोटे त्रिभुज समरूप हो गए। तो इसलिए देखो इनकी संगत भुजा का अनुपात लिख दिया, ए डी बटे पी एस बराबर ए बी बटे Q S, sorry A B बटे पी क्यू। छोटे त्रिभुज को समरूप किया और उनकी दो संगत भुजा लिखा। अब देखो बड़ा त्रिभुज पहले से ही समरूप दिया है, ये पहले से ही दिया है समरूप, इसकी भी संगत भुजा लिख दिया ए बी बटे पी क्यू बराबर बी सी बटे क्यू आर बराबर ए सी बटे पी आर। ठीक है, अब दो और तीन से देखो, दो और ये जो दो और तीन से क्या हो गया, देखो ये सब बराबर हो गए, ए बी बटे पी क्यू, ए डी बटे पी एस, बी सी बटे क्यू आर, ए सी बटे पी आर, ये सब बराबर हो गए हैं, क्योंकि ए बी बटे पी क्यू इसके भी बराबर है, इसके भी बराबर है, तो ये एक दो तीन चार, ये चारों अनुपात बराबर होंगे। ये समझ में आ गया कि नहीं? हाँ, आप देखो अब ये पहला वाला स्टेटमेंट वापस से लिख रहे हैं, area of triangle A B C बटे area of triangle P Q R, हमने क्या लिखा था, बी सी बटे Q R into A D बटे पी एस, वही चीज यहाँ पर वापस से लिख दिया। ठीक है, अब इसके बाद देखो ये बी सी बटे क्यू आर तो वैसे ही लिखा है, ये ए डी बटे पी एस को भी बी सी बटे क्यू आर लिख दिया। क्यों लिख दिया? क्योंकि देखो ए डी बटे पी एस और बी सी बटे क्यू आर ये दोनों बराबर हैं, क्योंकि ये दोनों एक ही अनुपात के बराबर हैं, इसलिए ये भी आपस में बराबर होंगे। इसलिए ए डी बटे पी एस को यहाँ बी सी बटे क्यू आर लिख दिया, तो ये हो जाएगा बी सी स्क्वायर बटे क्यू आर स्क्वायर।
तो जैसे यहाँ बी सी स्क्वायर बटे क्यू आर स्क्वायर हुआ, वैसे ही जो अन्य जो संगत भुजाएँ हैं, जैसे ए बी स्क्वायर बटे पी क्यू स्क्वायर, वो भी आ जाएगा। तीसरी जो संगत भुजा है मतलब ये भी बी सी बट बी सी स्क्वायर बटे क्यू आर स्क्वायर के उस बराबर हो जाएगा। तीसरी भुजा भी ऐसे ही लिख सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर सिद्ध हो गया ये। एक्चुअली यहाँ ये दो बार आ गया है, यहाँ पर तीसरी भुजा लिखनी चाहिए थी। यहाँ पर क्या लिखना था, तीसरी भुजा। ऐसे ये बी सी यहाँ लिखा है, फिर ए बी लिखा है, तो इधर क्या आ जाएगा, तीसरी भुजा क्या बची, ए सी स्क्वायर, और यहाँ तीसरी भुजा क्या बची, P R square, A C square और ये पी आर स्क्वायर। दिख रहा है जो मैंने पेंसिल से लिखा है? तो देखो वो सिद्ध हो गया, हमको जो यहाँ साथ सिद्ध साध्य पूछा था वो सिद्ध हो गया। समझ गए बेटा? तो इसी के साथ बेटा ये जो है ये चैप्टर, पहला चैप्टर समरूपता खत्म होता है। कल के लेक्चर में हम लोग सेकंड चैप्टर शुरू करेंगे, पाइथागोरस का प्रमेय। ठीक है? तो अब आप लोग एक एक करके लेफ्ट हो जाइए, लेक्चर यहीं पे खत्म कर रहा हूँ। कितने लोगों ने अटेंड किया है देख लेते हैं जरा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तो ये तेरह दिख रहे हैं, नौ दस ग्यारह बारह, तो तेरह लोगों ने सिर्फ अटेंड किया है। बेटा अधिक से अधिक लोग लाइव लेक्चर ज्वाइन किया करिए। तो ये लेक्चर यहीं पे स्टॉप कर रहा हूँ। ये दोनों प्रमेय आप लोग पाँच पाँच बार करना, यही आपका होमवर्क है।